और इस supreme court को अपेक्स कोर्ट अपेक्स कोर्ट कहा जाता था उस समय, ठीक है। इसी को मैं आगे लेता हूं। अपेक्स कोर्ट कहा जाता था 1773 में, और ये 1 अप्रैल 1773 को लागू हुआ था, बना था और 74 को लागू हुआ था, 70। हाँ तो बच्चों आज की जो क्लास है हमारी वो है supreme court की स्थापना। Supreme court की स्थापना। Supreme court देखो वैसे तो 1950 में स्थापित हुआ था, लेकिन 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में भी इसकी स्थापना हुई थी। जो पहले इसकी स्थापना हुई थी वो 1773 में। तो रेगुलेटिंग एक्ट में supreme court की स्थापना हुई और इस supreme court को अपेक्स कोर्ट अपेक्स कोर्ट कहा जाता था उस समय, ठीक है। इसी को मैं आगे लेता हूं। अपेक्स कोर्ट कहा जाता था 1773 में, और ये 1 अप्रैल 1773 को लागू हुआ था, बना था और 74 को लागू हुआ था, 74 को लागू हुआ। वहां से ये अपना काम कर रहा है। इस supreme court का जो सीजेआई था वो था एलिजा इम्पे। इस एलिजा इम्पे की हेल्प के लिए 3 सदस्य और थे, जो मतलब 4 सदस्य परिषद थी ये, तो एलिजा इम्पे और प्लस में 3 लोग और थे। 3 कौन कौन थे? C L H Chambers, Lemaster और हाइड। यानी ये 3 लोग उसकी हेल्प के लिए, यानी 4 सदस्य परिषद थी supreme court की। इस supreme court की 4 सदस्य परिषद थी। पहला था एलिजा इम्पे जो सीजेआई था, और तीन सदस्य और थे, एक, दो और तीन, यानी चार सदस्य परिषद थी। तो आपके जो क्वेश्चन है बच्चों यहीं से पुटअप होता है पहले बार कि 1773 में जो supreme court की स्थापना हुई थी और जो 1774 से जो लागू हुआ था उसका सीजीआई कौन था? सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो यही पुटअप होता है बच्चों आपके लिए। कौन था? एलिजा इम्पे। तीन सदस्य उसके और थे, बहुत बार रिपीट हो चुका है। सीएल एक छुट्टी होती है बच्चों, अगर आपके कोई घर में कोई पेरेंट्स, माता पिता, भाई बहन अगर नौकरी कर रहे हो तो सीएल कैजुअल लीव छुट्टी होती है, हॉलीडे। तो इसको आप एक इस तरीके से आप याद कर सकते हो। पहला कौन था? चेम्बर्स, दूसरा लेमेस्टर, तीसरा हाइड। यानी ये Supreme Court की स्थापना हो गई। इस Supreme Court की स्थापना में जो निर्णय होता था उसके खिलाफ भी आप अपील कर सकते थे। इस निर्णय के खिलाफ कहां पे अपील करेंगे आप? प्रिवी काउंसिल। प्रिवी काउंसिल में आप अपील कर सकते थे। ये प्रिवी काउंसिल जो ब्रिटिश संसद थी उसके द्वारा बनाई गई थी, यानी राजा की प्रिवी काउंसिल होती थी, गुप्त एक थी, वहां पे आप अपील कर सकते हो और इस अपील को बाद में कहीं पे और आप अपील नहीं कर सकते। यानी ब्रिटिश संसद के द्वारा एक राजा की गुप्त समिति थी, इसे गुप्त समिति भी बोला जाता था। इस गुप्त समिति में आप अपील कर सकते हो और इसके बाद में आप कहीं अपील नहीं कर सकते हो प्रिवी काउंसिल के बाद में। हाँ तो बच्चों इसमें ये गुप्त समिति थी, यही अपना निर्णय, यानी ये गुप्त सभा के द्वारा ही इसका अंतिम निर्णय होता था। अब इसमें क्या था, ये जो प्रिवी काउंसिल Supreme Court था, ये Supreme Court दो स्तर के ही मामले देखता था, एक तो नौसेना का और एक धर्म से संबंधित जो मामले थे, इन्हीं दो के ऊपर ही हमेशा ये वर्क करता था, यानी जो भी डिसीजन होते थे इन दो पे ही होते थे। इस Supreme Court की जो स्थापना थी इसका मुख्य उद्देश्य क्या था? मुख्य उद्देश्य था कि ये जो ब्रिटेन सरकार के जो अधिकारी हैं, ये अधिकारी किसी भी प्रश्न से ना तो रिश्वत लेंगे, और ना ही उपहार लेंगे। किसी भी प्रकार की रिश्वत और उपहार बैन थी। और इसी समय 1773 में इसके बारे में स्थापना हुई थी कि कोई भी व्यक्ति अगर किसी भी प्रकार की कोई रिश्वत लेते हुए या उपहार लेते हुए अगर पकड़ा जाता है और उसकी शिकायत हो जाती है तो उसको किसी भी तरीके से माफ नहीं किया जाएगा। तो बच्चों ये जो मा-, अ, supreme court की स्थापना हुई थी इसको एकदम फास्ट हम दोबारा से कर लेते हैं। कब हुई थी इसकी स्थापना? 1773 में। किसके द्वारा? रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा हुई थी। वर्क कब से किया इसने? 1774 से स्टार्ट किया था। सीजीआई कौन था इसका? एलिजा इम्पे। बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार इसको पूछा गया है, इसको अच्छे से अंडरलाइन कर लेना। एलिजा इम्पे सीजीआई था। तीन इसके सहायक थे जो इस, अ, supreme court के सहायक थे, कौन? चेम्बर्स, लेमेस्टर, हाइट, यानी ये तीनों इसके सहायक थे। Supreme court की स्थापना में तीन प्लस एक। आज भी अगर हम बच्चों अगर ध्यान दें तो तैंतीस प्लस एक, यानी ये एक है, ये सीजीआई है और 33 लोग इसकी हेल्प के लिए हैं। याद रखना आज भी वही है, आज डबल थ्री है, उस समय ओनली थ्री थे, वन प्लस थ्री, ठीक है, याद रखना। इसकी स्थापना, इसका निर्णय था वो अंतिम निर्णय था, लेकिन इसकी भी अपील की जा सकती थी। किसके पास में? एक प्रिवी काउंसिल थी राजा की, उस प्रिवी काउंसिल के अंदर इसकी की जा सकती थी। और ये एक गुप्त समिति थी, गुप्त सभा या समिति इसको बोला जाता है। इसमें Supreme Court में दो ही मामले उठते थे। पहला कौन सा है? नौसेना के ऊपर अगर किसी प्रकार का, दूसरा है धार्मिक मामलों के ऊपर। इस तरीके से दो में ही ये वर्क करता था। इसका मुख्य जो उद्देश्य था वो था अधिकारियों को कंट्रोल करना, क्योंकि अधिकारी उस समय रिश्वत लेते थे और उपहार रूप में लेते थे। इन लोगों को कंट्रोल करना Supreme Court के द्वारा। Thank you.